Hello everyone, this is Abhishek and welcome to my class आज का हमारा टॉपिक है प्रॉक्सिमल कॉंडुलेटर टुबियूल के बारे में हम देखेंगे प्रॉक्सिमल कॉंडुलेटर टुबियूल में कैसे री एब्सॉर्पिशन होता है जब सारे एलिमेंट्स एक्स्क्रीशन के लिए जब निकल काते हैं तो आगे आपको इस चीज़ा समझने में असानी जाए ठीक है तो मैं क्या बता रहा था आपको अपने प्रॉक्स वीडियो में कि जब सोडियम आयन्स की दर जाते हैं इस चैनल के थुरू जब सेल में जाते हैं कैसे जाते हैं क्योंकि इनका लेवल है क्योंकि इनका लेवल जादा रहता है तो यह automatically अपने साथ खीच की कि इसको लेके चल जाता है जो भी elements जैसे glucose आयन से इसको खीच के लेके चल जाता है जब इसको खीच के लेके जाता है तो यह जो प्रोसेस होती है इस प्रोसेस को बोलते हैं secondary active transport यह कौन सा ट्रांसपोर्ट है यह secondary active transport होता है sodium जब यहां से जाता है जब sodium अकेला यहां से जाता है तो यह इसको जरूरत नहीं है किसी भी ignition की sodium जब अकेला जाता है तो इसको ignition की जरूरत नहीं होती है यह ATPS enzyme की इसको requirement नहीं होती है क्यों कि sodium का level यहाँ पे ज्यादा है, तो यह क्या करें कि ज्यादा level होने के वज़े से क्या ज्यादा forcefully यह क्या होगा, अंदर transfer हो पाएगा, ज्यादा strong है, sodium क्या है, convert tube in में ज्यादा strong है, तो यह यहाँ पे ज्यादा strongly होग पाएगा, transfer हो पाएगा cell membrane में without the help of ATPS enzyme मिना ATPS के मदद से यह हो पाएगा इज़र transfer और इस process को क्या बोलते हैं passive यानि PD लिट के रखे हो मैंने आप पे PD passive diffusion बोलते हैं क्या बोलते हैं passive diffusion बोलते हैं जब सिर्फ sodium यहां से यहां transfer होता है उसके high level होने के वज़े से और जब sodium यहां से यहां transfer होता है तो यह क्या लेके जाता है अपने साथ glucose लेके जाता है और उस process को बोलते हैं secondary active transport क्योंकि glucose का level यहां पे बहुत कम होता है converted tubule में और cell में जादा होता है तो glucose को ज़रूरत है किसी मदद की किसी lift देने वाले की कि भाई मुझे यहां पे बैठा के यहां पे लेके चलो कि अके लिए वहां पे चल के नहीं जा सकता क्योंकि glucose यहां पे बहुत weak है यहां पे बहुत कम है यहां पे glucose का level तो क्या कौन लेके जाता है sodium का level क्या phonal lip tribunal में जादा होता है concept clear हुआ आगे बड़े ठीक है तो जब sodium यहां से इसको इधर लेके जाता है sodium इसको लेके जाता है यह चीज clear हो गई अब आगे बड़े अब हम इधर आते हैं यह block देख लिए अब इस block में आते हैं ठीक है अब इधर क्या है यहां पे sodium है मैं बता रहाँ कोई पी जीज यहां नहीं आईगी ठीक है बिना sodium के मदद से कोई पी जीज यहां से यहां नहीं आईगी तो इसको क्या ज़रूरत है अब आ रहा हैं यहां पे amino acids हम देख रहे हैं glucose तो अगे हैं अब glucose आने के बाद हम amino acids कैसे आते हैं amino acids का reabsorption, converted tubule के थूट के थूट कैसे होता है, AA मतलब amino acids, ठीक है, यहाँ पर sodium आये ज़ए, तो जब amino acids यहाँ पर आते हैं, ठीक है, जैसी sodium यहाँ पर आता है, तो sodium का जो gradient pressure रहता है, उसके gradient pressure से क्या होता है, क्योंकि sodium का level यहाँ पर ज़ादा है, amino acids इदर आते हैं, और जब amino acids इदर आते हैं, तो यह directly blood stream में, यह भी blood stream है, इदर की blood vessel है, तो directly channel रहता है cell में, उस channel के तुरू जो amino acids है, उस channel के तुरू amino acids क्या हो जाएंगे, यहाँ से cell में से travel करते हुए blood stream में, वापस amino acid का reabsorption हो जाएगा मेरी बात समझ में आ रही है sodium ions यहाँ पर आ रहे हैं इक उसके gradient pressure से क्योंकि यहाँ पर level उसका जादा है साथ में amino acids को लेकर आ रहे है amino acids जब यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर किस तरिकस जाएगा वो यहाँ पर इस channel के थूर नहीं जाएगा वो यहाँ पर इस तरह ढप डारेक्ट चनल रहता है blood vessel का और cell के विचमें direct channel रहता है उस channel के थूर क्या हो जाएगा यह इसका basolateral membrane जो है रहे है cell की उस paragraph जाणनल के थूर जो amino acids directly travel करके किदर आ जाएंगे blood stream में blood vessels में यानि blood में आके absorb हो जाएंगे ठीक है ये point clear हो गया अब आगे पड़ें ठीक है क्योंकि अब देखते हैं यहाँ पे lactate कैसे आता है हम देखेंगे lactate कैसे आता है यानि कि lactate जो आपका enzyme है lactate lactose जो है lactic acid जो है lectic acid किस तरीके से reabsorb होता है तो जर्फ lectic acid रयरे अप्जौर्ब होता है किस को म दद से होता है sodium के मतल से क्या होता है lev Thatкое रयर अब्जौर्ब होता है तो blektate ki soft been wash of heart तो एक पॉइंट है जिसको आप नोट कर लो कि जब भी यहाँ पर एलिमेंट्स एक्सक्रीशन के लिए आते हैं एक्सक्रीशन के लिए आते हैं तो जो भी आप कार्ब्स खाते हो, जानी कार्बोहाइटरेटि कार्बोहाइट समक्रिट कार्बोहाइटरिट निया काते हो ग्ल्ुůकोज अजाता है एमीनो ऐस्सद्ट्स पारीकिस तो छीजे का साथ शूरि ग्ल्कोज staircase आपकी अपकी अमीनो एसेट्स ग्लोकोज और लैक्टिड यह सारी चीज़े अब जितनी भी खाते हो तो यह क्या होती है यह यहां से तो निकल जाती है एक्सक्रिशन लिए 100% यह एक्सक्रिशन लिए निकलती है और 100% री एब्सॉर्ब हो जाती है मेरी बाद सबस्ज में आई आप जो भी चीज खाते हो उस चीज में से जो भी चीज आपकी एब्सॉर्ब होती है वालड्य उसको एब्सॉर्ब करती है ब्लड میں ब्लड में एब्सॉर्ब करने के बाद जब वो किडिनी के पास आता है फिल्ट्रेशन के लिए तो सारे चीजे हैं क्योंकि यह पॉजिटिवली चार्ज हैं पॉजिटिवली चार्ज होने के वज़े से यह कहाते ग्लॉम्रेलस से बॉमिन्स कैप्सुल में आ जाते हैं और साइस कम होने के वज़े से यह 100% जितने भी आपने खाया है एक्सक्रीशन के लिए निकल जाते हैं आपकी बॉड़ी से और आपकी बॉड़ी क्या चाहती है कि यह 100% एलिमिनेट ना हो आपकी बॉड़ी से क्योंकि आपकी बॉड़ी को यही तो न्यूट्रिशन है आपकी और ग्लुकोस इस तरीके के चीज़, not vitamins, amino acid, lactic और glucose जैसे चीज़ें को करते हैं, 100% इनका reabsorption हो जाता है body में, पॉइंट ध्यान रखना, ये चीज़े जब eliminate होने के लिए निकलती हैं, glucose, amino acids, lactic acid, ये सारी चीज़ें, और water ही क्या हो रहा है, 100% reabsorb हो जा रहा है cells में, और reabsorb होने के बाद, जब reabsorb हो जाता है तो भार कैसे नहीं हो लेगा, ये इन channels के तुरु भार नहीं हो लेगा, जैसे कि यहां पर एक path है, एक रास्ता है, यहां पर gateway है, एक channel है, उस तरीके से यहां पर भी एक channel है, जिसके तुरु क्या होता है, जो भी enzymes, और जो भी amino acids, glucose, जो भी हां पर 100% reabsorb हो आ है, 100% reabsorb होने के बाद, इस cell के तुरु, इस channel के तुरु बापस blood stream में, यह blood vessel में, वापस क्या होगा, reabsorb हो जाएगा, और कितना, और sodium कितना reabsorb होता है, मैं sodium की बात नहीं कर रहा हूं, ध्यान रखना, मेरा point, मैं sodium की बात नहीं कर रहा हूं, कि sodium 100% reabsorb हो रहा है मैं amino acids की lactate की और glucose की बात कर रहा हूँ कि यह 100% reabsorb होता है ठीक है और यह 100% reabsorb होकर कहां मिल जाते हैं bread stream में मिल जाते हैं cells में आ जाते हैं इसलिए glucose का जो level रहता cell में जाधा रहता है क्योंकि 100% reabsorb हो रहे है अब ही इनके reabsorption के बाद जो H2O भी आएगा इनके साथ water भी आ रहा है साथ में है ना water भी reabsorb हो रहा है ना जितना पानी पिया है आपने उतना ही आप eliminate नहीं करते हो मैंने किंता बताया आपको कि 125 ml पर minute आपके body से क्या होता है elimination के लिए निकलता है है ना water loss होता है पूरा पूरा नहीं होता है ठीक है 1200 क्या ml निकलता है 625 reabsorption के लिए जाता है 625 में से 20% ही water क्या होता है excretion के लिए नीचे जाता है ठीक है अब water कितना अब्लड स्ट्रीम में अब्लड स्ट्रीम में अब्लड स्ट्रीम में यह हो रहा है ठीक है 65% water and 65% glucose क्या हो रहा है blood stream में reabsorb हो जा रहा है फिर से मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आपको कि sodium 100% अब्सार्ब नहीं हो रहा है sodium water और glucose कितना परसेंट अब्सार्ब हो रहे है blood stream में blood stream में यह हो रहे 65% और कुछ परसेंट कहां अब्सार्ब हो जा रहा है glucose cell में अब्सार्ब हो जा रहा है ठीक है अब यह चीज़ किया होगी अब हमने यह पॉइंट देख लिया हमने अब्सार्ब देख लिया हमने ग्लुकोज और कार्ब वारा पॉइंट देख लिया अरव हम देखेंगे किस पॉइंट में इस section में ठीक है तो इधर मैं लिख देता हूँ ठीक है यह था पहला पॉइंट हमने पहला इसकर doświad क्या फिर सेकेंड हमने किसको इसको इसको दिसको सिया HOLJ थर्ट किसको भिया हमने की सवी कियाक हमें Q lum दिसकें अब प्रत हम अब इस पह प्य है है ना अब हम इसको discuss करेंगे इस point को ठीक है इसलिए लिख दिया था कि आप जब देखो दुबारा या screenshot ले लो इसको और जब आप इसको देखोगे तो यह आपको आपको साधर फिर सब्सक्राइब आपको याद आजाएगा ठीक है याद सारी चीजह है कि हमने कौन से point को discuss किया थीक है अब हम इसको discuss करेंगे ठीक है यह वाला point क्या होता है आपकी body में और correlated tubules में क्या होता है इधर आजाग ठीक है अब blood में क्या present रहता है क्योंकि इसमें carbon dioxide present है तो carbon dioxide क्या होती है डारेक्ट ट्रेवल करके आती है थीक है बलड में से carbon dioxide ट्रेवल करके आती है वाजस बजबंच में आ रही है बलड में से carbon dioxide करके आ रही है cell के तरफ, ठीक है, cell में travel करके आ लिए, और जब carbon dioxide travel करके cell में आता है, तो यह किस से combine करता है है, H2O, CO2 combines with H2O, CO2 यानि carbon dioxide combine करता है water से, और जब यह water से combine करता है, तो एक reaction होती है, जब carbon dioxide water से combine करता है, तो एक enzyme रहता है, cell के अंदर एक enzyme रहता है, जिसको बोलते है carbonic anhydrase, कुझजा enzyme होता है, carbonic, अगर नहीं दिख रहा है, तो मैं आपको बोल बोल के बता रहा हूँ, carbonic anhydrase नाम का enzyme रहता है present cell के अंदर, जब CO2 carbon dioxide आता है cell के अंदर, तो क्योंकि cell के अंदर water H2O present है, तो यह CO2 और H2O combine होगा, और react करेगा carbonic anhydrase, जो catalyst है, इसकी presence में यह दोनों react करेगे, और react करके क्या बनाएंगे? H2CO3, क्या बनेगा? H2CO3, यह बाय कार्बोनेट बनेगा, ठीक है क्या बना रहे हैं यह, बाय कार्बोनेट बना रहे हैं, H2CO3 बना रहे हैं, ठीक है? और जब यह बन जाता है, तो यह degrade होगा, यह क्या होगा? अलग-अलग होएंगे, इनका breakdown होगा, H2CO3 बनने के बाद इसका breakdown होगा, और इसका breakdown होगा, तो H2CO3 का, तो H hydrogen ions अलग निकल जाएंगे, ठीक है? इसमें से HCO3 अलग निकल जाएंगे, और H2CO3 अलग निकल जाएंगे, ठीक है? तो यह होगया, carbonic acid होगया अभी, ठीक है? यह क्या था? बाय कार्बोनेट की बना, बाय कार्बोनेट के बाद यह दोनो, इसमें से hydrogen ion अलग होगया, H2 याने, 2 hydrogen के आएंग, ठीक है? इसके साथ क्या मिला है CO3 क्योंकि O3 कैसे आया CO2 याने एक कारवन दो ऑक्सिजन एक कारवन दो ऑक्सिजन जब इदर आये तो H2O के साथ मिले है एक एक ऑक्सिजन इसके दो ऑक्सिजन सी मिलेगा तो किता हो जाएगा CO3 हो जाएगे याने तीन मिल जाएगे मॉलिकूल्स ऑक्सिजन के और एक और इसका जो H2 और मिल जाएगा H2CO3 बन जाएगा अब H2CO3 का डिग्रेडिशन अलग अलग होएगे है और HCO3 अलग हो गया याने कारवनिक एसट बन गया ठीक है तो क्या बताया मैंने यहां पर क्या हो रहा है सब्सक्राइग है कारवनिक अलग हो गया अब जो हैड्रोचन अलग हो गया यहां से इधर इस चंगर लिप्रू यहां से भार आजाएगे यहां पर एक और यहां पर जो इंजाइन प्रेजंट है कार्बोनिक अन्हाइडरेस के मदद से क्या होगा यहां से अल्मिनेट हो रहा है यहां से हैं क्या है यहां से हैं पर रोक लेता है इस चैनल में और कार्बोनिक अन्हाइडरेस करता है इस तरीके से यह यहां पर हो जाएगा यहां से वापस क्या होगा है यहां से ट्रेवल करके वापस ब्लड स्क्रीम में है यहां पर क्या हुआ है इस तरीके से यहां पर आकर है और रिमूवल भी करवाता है इस तरीके से अब नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे